राधे राधे सभी को, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel daily taste of life में। आज मैंने बहुत ही स्वादिष्ट शाही पनीर की सब्ज़ी बनाई है। शाही पनीर का नाम सुनते ही सबको लगता है कि बहुत ही टफ या मुश्किल सब्ज़ी होगी, लेकिन ये इतनी आसान तरीके से बनती है, ये देख के आप भी यकीन नहीं कर पाएँगे। यहाँ पे मैंने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और ऑयल गरम करके उसमें जीरा और काली मिर्ची ऐड कर दी है। इसमें थोड़ी सी हींग डाली है। हींग डालने के तुरंत बाद ही यहाँ पे मैंने प्याज, हरी मिर्ची, लहसुन और टमाटर को तेल के अंदर डाल दिया है। अब यहाँ पे इनको हम एक साथ ही फ्राई कर लेंगे। फ्राई करेंगे यानी कि इनको थोड़ा सा भून लेंगे ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो सके। इस तरीके से बनाएँगे आप सब्ज़ी तो फटाफट से बना पाएँगे और मिनटों में और वही टेस्ट आएगा कि आप यकीन नहीं कर पाएँगे कि शाही पनीर की रेसिपी इतनी आसान और इतनी झटपट भी बन जाती है। प्याज टमाटर के साथ ही मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ। नमक डालने से सब्ज़ियाँ हैं वो बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाती हैं, बहुत जल्दी गल जाती हैं। थोड़ा नमक इस टाइम पे यूज़ किया है और थोड़ा नमक बाद में हम ग्रेवी में डालेंगे। कभी कभी क्या होता है, हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं होता और उसी टाइम पे गेस्ट आ जाते हैं या फिर बच्चे किसी ऐसी सब्ज़ी की डिमांड कर देते हैं, पनीर की शाही रेसिपी खानी है। तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से फटाफट से उनको बना के खिला सकते हैं। सारी सब्जियों को यहाँ पे मैंने एक साथ डालकर उनको कवर कर दिया है। कवर करने के बाद यहाँ पे हम पाँच से सात मिनट के लिए पकाएँगे। पाँच से सात मिनट के बाद आप इन सब्जियों की रंगत देखिए, कितनी बढ़िया से ये गल चुकी हैं। अब हम इनको ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हम इनको मिक्सी जार के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे और इनको बहुत ही बारीक हम पीस लेंगे। मिक्सी में पीसने के बाद वैसे भी इनमें कुछ रहता नहीं है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि थोड़ा मोटा रह गया है तो आप ग्रेवी को छान भी सकते हैं। तब ये बिल्कुल शाही अंदाज में लगेगी। लेकिन यहाँ पे हम मिक्सी से इसको एकदम बारीक बना लेंगे, बिल्कुल शाही अंदाज देंगे। पनीर है वो बिल्कुल शाही पनीर बनेगा। दो से तीन मिनट के अंदर ही मिक्सी के अंदर बढ़िया पेस्ट बन गया है। ये देखिए आप, न इसको छानने की ज़रूरत है, कितना बढ़िया यहाँ पे मैंने पीस लिया है, बिल्कुल पतला पेस्ट। अब इसको क्या करेंगे, एक कढ़ाई के अंदर हम ऑयल लेंगे। जब तक हम इसको दो बार नहीं पकाएँगे, सब्ज़ी है वो शाही अंदाज में नहीं आएगी। एक बार हमने प्याज टमाटर को बढ़िया से पका लिया है, दूसरी बार हम ग्रेवी को पकाएँगे। यहाँ पे मैंने कढ़ाई के अंदर थोड़ा ऑयल लिया है, उसके अंदर जीरा डाल के थोड़ी कड़ी लीव्स डाल दिए हैं। यहाँ पे आप तेज पत्ता का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आप कड़ी पत्ता खाना पसंद नहीं करते हैं तो।
इन सभी चीज़ों के ठंडा होने के बाद यहाँ पे मैंने लाल मिर्ची ऐड कर दी है। और लाल मिर्ची के तुरंत बाद मैंने यहाँ पे हल्दी और धनिया ऐड कर दिया है। ये सूखे मसाले पहले ऑयल में डाल देने से इस सब्ज़ी में कलर बहुत बढ़िया आता है। लेकिन एक बात का यहाँ पे ध्यान रखें कि ऑयल है वो थोड़ा सा ठंडा होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल के अंदर आपने मसाले डाल दिए तो लाल मिर्ची है वो तुरंत ही जल जाएगी। इसी के तुरंत बाद यहाँ पे जो पेस्ट मैंने बना के रखा है, वो इसी कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और सभी की चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा यहाँ पे मिक्सी में जो पीछे मसाला रह जाता है टमाटर और प्याज का, उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल, ग्रेवी के साथ ही उसको पका लेंगे। देखिए, लग रही है ना बिल्कुल शाही अंदाज में और कितनी फटाफट से बन के तैयार हुई है। आप इस ग्रेवी को बनते हुए आपने पूरी तरीके से देखा है। अब हम इस ग्रेवी को 15 से 20 मिनट के लिए पकाएँगे, लेकिन गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे लो ही रखेंगे। तो लो फ्लेम के ऊपर बीच बीच में इसको चेक करते रहेंगे बीच बीच में इसको उलट पुलट करते रहेंगे। ग्रेवी आपको यहाँ पे गाढ़ी लग रही है तो यहाँ पे आप दूध भी डाल सकते हैं। कुछ लोग पानी डालते हैं। सबसे पहले देखिए इसको शाही अंदाज देने के लिए हम यहाँ पे मलाई का इस्तेमाल करेंगे। शाही पनीर जो रेसिपी होती है, उसमें मार्केट वाला क्रीम डला होता है। यहाँ के हम घर पे बना रहे हैं तो आपको बाहर से पनीर और यहाँ पे आपको बाहर से कोई भी क्रीम लाने की आवश्यकता नहीं है। दूध के ऊपर जो मलाई आती है, वही आप निकाल के रख लीजिए और वही ताज़ा ताज़ा ही इसके अंदर डालिए। घर पे बनी हुई मलाई यहाँ पे फ्रेश क्रीम का काम करेगी। देखिए यहाँ पे कितना क्रीमी टेक्सचर आ गया है। चम्मच चलाने से ही आपको पता चल रहा होगा कितना बढ़िया क्रीमी टेक्सचर हमारी शाही पनीर की ग्रेवी में आया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा दूध डाल सकते हैं या फिर आप गर्म पानी डाल सकते हैं। आज मैं यहाँ पे थोड़ा सा गर्म पानी यूज़ कर रही हूँ। पानी हो या दूध, आपको यहाँ पे गर्म ही डालना है। ठंडा इस्तेमाल करेंगे तो ग्रेवी का है कुकिंग प्रोसेस झटके से रुक जाएगा और फिर आपको वो खाने में शाही अंदाज, रिच अंदाज नहीं आएगा जो यहाँ पे हम लाने वाले हैं। अब इस ग्रेवी को हम पाँच से सात मिनट के लिए और पकाएँगे। जब तक कि ये पूरा ऑयल है वो रिलीज़ ना कर दे, इसका बहुत ही बढ़िया कलर आ जाएगा। तब आप देखेंगे कि ग्रेवी है वो कितनी बढ़िया से पक चुकी है। सात से आठ मिनट हुई है पकाते और आप ग्रेवी का कलर देखिए, कितना बढ़िया कलर यहाँ पे आया है और कितनी बढ़िया से यहाँ पे पक के तैयार हुई है। इस पॉइंट पे हम यहाँ पे थोड़ी सी कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके डाल देंगे तो इसमें फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा। यहाँ पे हम दो से तीन मिनट के लिए ग्रेवी को और पकने देंगे और फिर देखिए यहाँ पे हम फ्रेश पनीर ऐड करेंगे।
पनीर हमेशा मैं घर पे यूज़ करती हूँ, लेकिन कभी कभी जल्दीबाजी हो या फिर हमें कहीं जाना हो तो हम कभी कभार मार्केट से लाके भी बना लेते हैं। आज मुझे थोड़ी जल्दी थी, लेकिन बच्चों की डिमांड थी कि शाही पनीर खाना है तो हम मार्केट से पनीर लाए थे, वही हमने यहाँ पे आज बना लिया है। परफेक्ट पनीर आप घर पे भी बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही आसान तरीके से। आप विजिट करके देखिए Dailytasteoflife, आपका अपना चैनल, उसके ऊपर आपको पनीर बनाने की सबसे आसान रेसिपी मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए जितना ऑयल हमने डाला था वो ऊपर आना शुरू हो गया है, यानी कि सब्जी है वो परफेक्ट बनके तैयार हो चुकी है। दो मिनट के लिए और भाप लगाया है और यहाँ पे हम थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, इसके बिना भी सब्जी है वो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी, लेकिन यहाँ पे हमें आज शाही लुक देना है तो यहाँ पे गरम मसाला ऐड करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया यूज करेंगे। ये आप अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने खूब सारा हरा धनिया ऐड किया है और सब्जी के अंदर बढ़िया से मिक्स कर दिया है। दो मिनट के लिए और ढक के पकाएँगे और इसको हम किसी दूसरे बर्तन के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। कितनी आसान और कितनी परफेक्ट रेसिपी यहाँ पे हमने फटाफट से बना के तैयार कर ली है। इतनी सिंपल, इतनी आसान और इतनी बढ़िया रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपके पास इतनी बढ़िया और इतनी परफेक्ट रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सकें। कल मिलते हैं इसी टाइम पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।